आदरने इमाता हूं बैरों और भाईयों हमारे समय है तीकर आप जी के नाम से लिए गाउं जाना जाता हूं आज वो हमारे पीच में नहीं है लेकिन उनकी यादे हमारे पास है मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि ये लोगसभा चुनाओ राजगर्द के फ्रदिनी कौन लोगसभा में बैठे है कौन लोगसभा में आपकी दिक्त परिशान्यों को उठाए कौन देश की सबस्याओं पर अपनी बात रुड़ता से कहे उसका चुनाओ होने जा रहा हूं मैं आपसे इतना क्याना चाहता हूं कि पहली बार में सन 80 में राजगर्द दिली का प्रभारी मंत्री बनकर आया था उसके बार 84 में मुझे लोगसभा का यहां से ठिक्ट दिया गया उसका में ये चुनाओ शेथ से कोई मुंबई को आके तना जीट जाता था कोई करणाटक का आके जीट जाता था जिसको कोई लेना देना नहीं था इसे लाकर से यहां के बतनाता भाई और भै बस जिसको धिर्म के नाम पर कोई उभी दीद्वार आ जाये उसको दिदा देते थे और फिर पांच साल तक उसको ढूटते रहते थे कहा गया मुझे 84 में टिकेट दिया गया और मुझे इस बात की खुशी है यहां के लोगों का प्यार कब से मुझे से दिलता है मैंने राजगर दिली में और राजगर के लोगसभा सीथ पर क्या क्या किया जा सकता उस पर फुरा मेरा प्यास रहा है राजगर दिले में जगीने कमजोर होने के कारण यहां पर अनाजगी भार से आता और यहां से अधिकाल जनसंक्या राम गैन बंडी की ख़दानों के काम करने के लिए निकल जाती थे या चैत करने बार चले आते हैं अभी हालत है कि चैत करने के लिए बार से लोगे आते हैं और मशीने लग नहीं हो आर्वेस्टे चल रहे है तो बात रही थी मैंने पानी पर जादा धार है तो मैंने हमेशा राजगर दिली ने पानी की सबसे बड़ी प्रात्रीक्ता मेरे दी और आज इहालत यह है कि कहा अनाज फैदा नहीं उताता हूँ हाँ आज वेयर हाउस पे वेयर हाउस बत्ती चले जा रहे हैं अब किसने वेयर हाउस बनाए जाता हूँ मैंने ही कहूँगा किसानों के यहां मैनक करी है और आज काफी इस पे तरक्डिनी हुई है हर गाओं में बिट्ली पहुची है हर गाओं में पीने की विरस्ता हुई और रामगण मंडी से भोपाल के रेंगे लाइज भी हम लोग ने उससाने तराई थी जो भी चल रहा है और वही है किसी के साथ साथ यहां हेज्टी जे टैस पाइप्लाइं निद्म और रागोगर्ण के पास डैम था और जमीन थी वहां अगोपी कृष्ण सागर डैम था आज से पानी मिला और जमीन था भी महां पे मौज़ोड थी तो सो तीन सो एकर तर्टारी जमीन थी वहां पर लेफल प्लांट अला गेल का प्लांट इस से आज जीस परचीस हजार गोगर्ण के बुज़गार्ण के यहां की में लोग भाजा के काम करें इस तरह से मैं ने यहां की सेवा की और मुख्यमत्री रहा आने से कुछ रोकेगा नहीं और उसको प्राफिक कर दीज़ें प्राफिक करें नारू रोग वहां के कलता है नारू रोग में घंदा पानी पीने से यहां नारू रोग निकलता है और उसमें लोग हर घंद काओं में आप दो चोट दो चार्ट दस लोग की रिट दे तो गहने नारू रोग विश्य नहां चालू करणा है और हेंट पर डिस्किमेश से लेगें और तीन साल के अंदर नारू रोग समाफ हो गया हाथ एक ही हारू रोग होने वे ने जिए पोलियों यहां पे बहुत होता था अब पोलियों का भी माता निकलती थी वोगी समाफ सेचाई, शिक्षा और स्वास पर पुरा ध्यान दिया है और उसमें परचाइट की राज खानून अपने जब बनाया तो उसमें शिक्षकों की निक्तिक अधिकार जन्पत और जिला पर्षद को दी नगरपाली का नगरपंचार को दी और गाओं के लड़कों को प्राद्म इसकी वजह से यहां पर आप इस गाओं में चले जाओगे उस गाओं में कोई न कोई शिक्षक कर्मी नहीं भर्दी काया पचायत कर्मी मिलना स्वास करें अब उसके आगरपड़ी कारी करता हो गया है जन्द स्वास प्रक्षक हमने बनाए छे महिने की क्यों को देते थे औ और वो लोग हर गाओं में लेकिन सरकार की नियब उतने हैं तुद को रोग लगानी हुए फिर भी अगर कोरोना में अगर किसी ने जान बचाई है तो जोला चाप हमारे दंपाउस प्रचर को निदान बचाई हुए उसके बाद में उन्होंने केतों में जाके और प्रेड क प्रेड के निचे उनोंने पॉट चाप है तो इस तरह से मेरा एक जीविस सफ़क रहा है अब यहां से पिछली बार साढ़े चार अलार से भाजपर जीग है अब ऑगर्स का मुझे आदेश हुआ तो रहा उड़ना है भाजपर ने कहा है कि कॉंगर्स के लोगों को कोई सब्सक्रा साल की बूड़े की पुनाव राजपर तो मैंने कहा कि इसलिए मैंने पद्यात्रा शुरू किये कि आओ भाजपर नौजपर नौजपर चलो मेरे साथ घर्मी मेरे चाजपर 20-20 किलोग भी बात यही है कि मेरा जीवन नाजपर पचास साल हो गया और मेरा जीवन पूरे तरीके से समाज सेवा में गया है और आगे भी आजपर चलाएगा जन्ता की स्पीच के रहोगा ये एक शेट पूरे तरीके से अदलाव की हो यहां के लुपर क्या ती देंजा कि अब आहुले उसको जमीने को पट्टे दी और निया दी सरकारी जमीन पर किसी ने मकान बनाया था इसको पट्टा दिया और यदि सरकार हमारी 2023 में बन जाती है तो आज इस घाव में चले जाओ पुश्तेरी मकान और पुश्तेरी मकान पुने के आपकार पुम्हारन। प्रेजिस्टी को नहीं है जब रजिस्टी नहीं है तो उनको बैंक करता है नहीं है हमारा भोशना पत्र में निर्डे था जाओ था यह सरकार कॉंग्रेस के बने थी तो उन सब लोगों को मुफ्त में सरकार रजिस्टी कर दिया थे जिसे नहीं बनी जिसे नहीं बनी जिसे भगवाज बता सकते हैं कि किसी को उपीद रही थी कि भाजपा सरकार बनाएगा अब उसमें मशीन धाक्टेल हुआ कि किसका क्यलू हम लेगा तो आज हम आपसे पूछते हैं यह बताओ कि अपना चुनाओ बैलेट पेपर से होना चाह कि बूलो बैलेट पेपर से हैं इवियम से मशीन से तुनाओ कराने के पच्छने कोई होत्वाब उठाओ इस लिए अब एगी तरीका है